जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल Prediction Raja में। दोस्तों यहां पे हम एक ऐसे टॉपिक को लेकर टच करने वाले हैं जिसको लेके आप लोगों के बीच में एक भय पैदा हो गया है। बहुत सारे एक्सपर्ट इसको लेके एक छोटा वीडियो भी दिए हैं, लेकिन वो आपको जो चीज़ बताना चाहिए वो बता नहीं पाए हैं। तो यहाँ पे मैं आपको ए टू जेड चीज़ बताऊंगा, शॉर्ट एनालिसिस करके, मुश्किल से पाँच सात मिनट का वीडियो होगा। वहाँ पे आपके अंदर जो भी डाउट्स हैं ना, सारा मैं क्लियर कर दूंगा सिंपल वर्ड में, ठीक है। उससे पहले अगर आप लोगों ने टेलीग्राम चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो आप लोग आराम से जाइए इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। वहां पे जाने के बाद आपको सबसे टॉप कमेंट में देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को टेलीग्राम चैनल से जरूर ज्वाइन हो जाना है। मैच से रिलेटेड जो भी अपडेट्स आएंगे वो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे ही देखने को मिल जाएगा। अब आइए हम यहाँ पे बात करते हैं पहले रूल क्या था TDS के रिगार्डिंग। TDS देखो क्या होता है, पहले आप लोगों में से बहुत सारे भाई जो है वो TDS और आईटीआर में आप जो है ना एक ही चीज़ को रिलेट कर देते हो कि भाई साहब दोनों एक ही चीज़ है। सुनिएगा मेरे बात को ध्यान से। अब क्या होता है, पहले क्या होता था उसको मैं आपको बताता हूँ। आप जो विनिंग करते थे दस हज़ार से ऊपर, ठीक है, इसको मैं फिर इस पेज पे लेके चलता हूँ, यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। आप पहले दस हज़ार से जो ऊपर की विनिंग करते थे वहाँ पे आपको thirty one point four percent जो है वो TDS काटा जाता था। ये TDS जो आपका काटा जा रहा है thirty one point four percent पहले, वो ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट ले लेती है, वो आपका ही पैसा है। जब आप टैक्स पे करोगे तो वो thirty one point four percent जो भी आपके रेवेन्यू जनरेट हुए होंगे वो आपको आईटीआर भरते वक्त उतना पैसा आपका कम हो जाएगा। एग्जाम्पल आपको मैं बताता हूँ, यहाँ पे मानता हूँ कि पूरे साल में आपका जो है वो TDS बना दो लाख के आसपास, ठीक है, एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ क्योंकि हम लोग का TDS नॉर्मली बन जाता है आठ लाख नौ लाख के आसपास। तो मैं आपको एक बताता हूँ कि मीडियम इन्वेस्टर के लिए अगर आपका TDS दो लाख का बनता है, आप टैक्स पे करते हो, आपका टैक्स स्लैब बनता है चार लाख का, तो आपको चार लाख टैक्स पे उस कंडीशन में नहीं करने होंगे। वो जो आपका TDS बना हुआ है वो यहाँ से डिडक्टेड हो जाएगा, बाकी आपको सिर्फ दो लाख का ही टैक्स पे करना होगा, ठीक है। और आप लोगों ने ये बात तो जरूर देख ही लिया होगा कि पहले जो था कि पाँच लाख तक अगर आपके पास पैसा है तो आप जो है टैक्स स्लैब में जीरो टैक्स, आप मतलब पाँच लाख से ऊपर जाओगे तो आपको जो है टैक्स पे करने होंगे, पाँच लाख तक आप टैक्स फ्री हो। वो बढ़ा के अब दो लाख ऊपर कर दिया गया, अब वो सात लाख कर दिया गया। ये तो सभी के पास जानकारी होंगी। अब नया dream11 केस में क्या किया है, फैंटेसी के केस में क्या गया है, क्या किया गया है वो ये कि पहले जो दस हज़ार से ऊपर का नियम था ना, कि दस हज़ार से ऊपर जब आपकी विनिंग होगी तो आपको वहाँ पे थर्टी वन या थर्टी परसेंट के आसपास काट लिया जाता था। यहाँ पे देखिए तो यहाँ पे जो है पहले ये रूल था दस हज़ार से ऊपर के केस में, लेकिन अब इसको क्या गया, क्या गया है, ऑनलाइन गेम्स में इसको रिमूव कर दिया गया है। खुशी होने की बात नहीं है, ये दस हज़ार को रिमूव करके अब यहाँ पे जीरो रुपीज़ से ऊपर कर दी गई। इसका मतलब अगर आप एक रुपया भी विन करते हो तो वहाँ पे आपका थर्टी परसेंट TDS कटेगा। अब बहुत सारे भाई का यहाँ पे एक डॉट्स हो रहे हैं कि राजा भाई मान लो कि मैंने किसी कंटेस्ट चौंतीस सौ निन्यानवे वाले में लगाए, एक कंटेस्ट मैंने खेला, वहाँ पे हमारी विनिंग हो गई दस हज़ार रुपीज़ का, तो दस हज़ार रुपीज़ का मेरा थर्टी परसेंट कटेगा क्या? TDS जो मेरा काटा जाएगा वो दस हज़ार का काटा जाएगा क्या? तो मैं इनका एक जगह पे आपको मैं यहाँ पे दिखाई देता हूँ। यहाँ पे इन्होंने साफ तौर पे मेंशन किया हुआ किया है कि the proposal to levy thirty percent income tax on net winning from online games. अब देखिए यहाँ पे दो चीज़ आपके पास डॉट्स बन रही होंगी। एक क्या होता है कि नेट विनिंग्स मतलब एक होता है कि टोटल आपने विन कितना किया, ठीक है ना। लेकिन जब ये नेट वर्ड आ गया इसका मतलब आपका वहां पे प्रॉफिट कितना का रहा। तो अगर मान के चलो कि आपने चौंतीस सौ निन्यानवे में दस हज़ार रुपये का प्राइस जीता, तो इसका मतलब आपको दस हज़ार रुपये का थर्टी परसेंट TDS नहीं कटवाने हैं, या कंपनी जो भी कंपनी पर आप खेलते हो वो दस हज़ार का आपको थर्टी परसेंट TDS नहीं कट करेंगे। उसमें से आपने जो इन्वेस्टमेंट किया है चौंतीस सौ निन्यानवे उसको वो माइनस कर देंगे। मोटा मोटी मैं मानता हूँ पैंसठ सौ रुपया बचते हैं, वो पैंसठ सौ रुपये का थर्टी परसेंट आपका TDS काटेंगे। वो TDS आप जो भी हो, जो भी बनेगा उसका TDS वो आप क्लेम करोगे जब आप अपना टैक्स भरोगे। बहुत सारे भाई का ये भी डॉट से कि राजा भाई ये जरूरी है क्या भरना, तो मेरे अकॉर्डिंग आप भाई सब अपने आप को सेफ रखने के लिए ये काम करो ही। यहाँ पे आपको दो चीज़ की जो है सहूलियत मिलेंगी। यहाँ पे आपके पास जो है पहला डाउट आएगा कि राजा भाई मैं तो साल के एंड में निगेटिव में चला जाता हूँ या फिर बराबर आता है, थोड़ा बहुत प्रॉफिट करता हूँ पाँच लाख छः लाख के आसपास, तो मैं क्यों टैक्स भरूँ? तो मेरे प्यारे दोस्त आप अगर मान लो कि टोटल अर्न किए सात लाख या फिर आठ लाख के आसपास, वहाँ पे आपका जो है एक लाख रुपये का टैक्स बनेगा, ठीक है। एक लाख रुपीज़ का मान लो थर्टी परसेंट तीस हज़ार टैक्स बना, तो वहाँ पे आपका TDS कितना बना हुआ है, TDS आपका बना हुआ है मान के चलो एक लाख रुपया, ठीक है। तो वहां से आपका तीस जो हज़ार है वो कट जाएगा, बाकी का सत्तर हज़ार जो है आपका रिफंड क्लेम हो जाएगा। इस बात का आप ध्यान रखिएगा, कभी भी गवर्नमेंट आपसे ज़्यादा नहीं लेंगी, जो आपका रिफंडेबल होगा वो आपको रिफंड करेंगी। जीएसटी के केस में ऐसा होता है कि रिफंड नहीं होता है, लेकिन इनकम टैक्स के केस में आपको रिफंड वो अमाउंट मिल जाएंगी। तो आपको इसको लेके बिल्कुल डरना नहीं है। जो आपका थर्टी परसेंट कटेगा TDS के रूप में वो आपको मिलने हैं, गवर्नमेंट वो नहीं ले रही है। जब आप आईटीआर फाइल करोगे तो वो अमाउंट आपको मिल जाएगा। किम सिंपल सी बात है। हम अगर ये बताएं कि हम अगर कहते हैं ना कि ठेठ भाषा जो हमारे बिहारी वर्ड हैं उसमें बोलूँ तो देखिए यहाँ पे आप खड़े हो, ठीक है, यहाँ से कोई जो है आपको पैसा दिया कुछ, वो आपको यहाँ नहीं मिला, वो आपको पैसा जाके यहाँ पे बोलेगा कि नहीं ये पैसा मैं आपको यहाँ पे दूंगा, यहाँ पे मैं आपको नहीं दूंगा। तो वही काम कर रहा है TDS. जब आप विन करोगे, विड्रॉल करोगे, तो आपको बैंक अकाउंट में जो है TDS काट के पैसा आएगा, वो TDS का सहूलियत आपको यहाँ पे मिलेगा। पैसा वो आप ही का है, आप ही को मिलना है, लेकिन वो मिलेगा यहाँ पे। अब जिसके नाम से पैन कार्ड होगा, यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, उसी एप्लीकेशन पे खेलना जहाँ पे आपका खुद का पैन कार्ड हो, क्योंकि TDS हमेशा बनता है पैन कार्ड के ऊपर। उसको अकाउंट से कोई मतलब नहीं होता कि आपने किस अकाउंट बैंक, कौन सा बैंक का अकाउंट वहाँ पे लगा रखा है जिसका वहाँ पे पैन कार्ड होगा। आज की डेट में तो मैं देख रहा हूँ कि सारे एप्लीकेशन ऐसे कर रहे हैं जिसका पैन कार्ड होगा उसी का जो है वो बैंक वैलिड मान रहे हैं। लेकिन पहले का जो इसका अकाउंट बना हुआ है वहाँ पर ये बात भी चल रही थी कि पैन कार्ड किसी और का है और बैंक अकाउंट किसी और का है। तो ये काम आपको नहीं करने हैं। उसके बाद आप लोग का जो एक डॉट रहता है कि राजा भाई हम टैक्स कैसे पे करेंगे, तो आपके नियर बाय जो भी सीए होंगे, अब देखो आपका जैसे कि हम मेरा ट्रांजैक्शन नेट प्रॉफिट मान के चलो कि सालाना हो जाता है चालीस लाख तीस लाख जो भी बनता है, तो मुझे एक जो है पटना के मेरे ही आप कह सकते हो कि मेरे अंकल जी हैं, वो मेरा अकाउंट देखते हैं, पटना के टॉप मोस्ट सीए में माने जाते हैं। एक मेरे भाई हैं वो दिल्ली में बैठे हुए हैं, वो भी सीए क्यों हैं, बेहतर सीए हैं, वो भी हमारे तीन अकाउंट देखते हैं। मतलब मैं आपको बताता हूँ पर्सनली, मैं आपको, मैं किसी का एडवर्टाइज नहीं कर रहा हूँ, ठीक है ना। मैं आपको बता रहा हूँ कि मेरा जो मेन अकाउंट है जहाँ पे मेरा लगभग तीस चालीस पैंतालीस लाख का नेट प्रॉफिट होता है, वो मेरे अंकल जी देखते हैं, पटना में बैठते हैं वो, ठीक है। और एक मेरा भाई है वो दिल्ली में है और बेहतरीन समझो ना भाई साहब, ये मतलब इतनी तगड़े स्टूडेंट था, फर्स्ट अटेम्प्ट में इन्होंने सीए निकाला था, तो आप समझ सकते हो कितनी काबिलियत होंगी इनके अंदर। तो यहाँ पे मैंने तीन अकाउंट अपने भेजे हैं, पापा का, मम्मी का और भाई का। मैं आपको बोलूँगा दोस्त, अगर आपको टैक्स बचाने हैं तो आप अपने भाई, माँ, पिताजी इन सब पे तो विश्वास कर सकते हो। तो आप जो सारा का सारा पैसा अपने जगह मंगाते हो ना, उसको स्प्लिट करो, दो तीन अकाउंट से आप खेलो, एक मम्मी के पास भेजो, एक पापा के पास भेजो और एक अपने पास, एक भाई के पास। वहाँ पे आपको टैक्स में थोड़ी सी सहूलियत मिल सकती है। लेकिन ये आप तब करना जब आपका इनकम जो है दस लाख, बारह लाख, पंद्रह लाख जा रहा है तो सालाना। अगर आप दो ढाई लाख, तीन लाख में रह रहे हो तो आप अपने अकाउंट पे विड्रॉल करो, कोई दिक्कतें यहाँ पे नहीं आने वाली है। मैं उम्मीद करता हूँ कि मैंने आपको सिंपल वर्ड्स में बातों को समझा दिया। अब आप लोगों का एक और डाउट्स होगा कि साल में हम कब टैक्स पे करते हैं, तो आपको हर एक साल जो है ना इकतीस मार्च से पहले टैक्स पे आउट करने होंगे। इकतीस मार्च से पहले ध्यान रखिएगा। मैं जो है, मैं पर्सनली खुद जो हूँ वो क्वार्टरली टैक्स पे करता हूँ हर एक चार महीना पे, क्योंकि हम लोग का मान के चलो कि जैसे मेरा इस ईयर जो है मैंने टैक्स पे किए हैं उन्नीस बीस लाख के आसपास। अब बीस लाख के आसपास मैंने टैक्स पे किया, प्लस यहाँ पे मेरा लगभग मान के चलो कि सात से आठ लाख TDS बन जाएगा, तो मोटा मोटी मैंने अट्ठाईस लाख रुपीज़ टैक्स पे किए हैं। वो आपको करना चाहिए। पता नहीं बहुत सारे लोग जो इन चीज़ों को बुरा मानते हैं, आपके लिए खुशी की बात है। अगर मैं आज की डेट में एक करोड़ रुपया टैक्स पे करता हूँ गवर्नमेंट को, ये मेरे लिए प्राउड की बात हुई, क्योंकि दोस्तों अगर मैंने एक करोड़ यहाँ पे गवर्नमेंट को टैक्स पे की ना, तो इसका तीन गुना मेरे पास लगभग है।
आप ये मान के चलो कि चार हिस्सा में आप अप्रोक्सीमेट एक हिस्सा गवर्नमेंट को देते हो, तीन हिस्सा अपने पास रखते हो, ठीक है ना। तो आप अगर गवर्नमेंट को एक करोड़ का टैक्स दिए तो आपके पास तीन करोड़ रुपया है, तो, तो खुशी की बात है। इसमें कौन सी डरने की बात है कि टैक्स क्यों हम इतना गवर्नमेंट को दें? आपके लिए प्राउड की बात है दोस्त। टैक्स पे आपको करना चाहिए और आप अपने नियर बाय जो सीए होंगे उनसे गाइडेंस ले सकते हो, या फिर अगर आप लोगों में से कोई ऐसे भाई हो जो कि मान लो कि तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख नॉर्मल आप चाहते हो कि हम ज़्यादा टैक्स पे आउट नहीं करें, नॉर्मल हम टैक्स पे करें, तो आप मुझे कह सकते हो, मैं आपको जो है उनसे बात करवा दूंगा जो दिल्ली में मेरे एक भाई रहते हैं, और कम चार्जेस में अगर कोई काम आपका करवाएगा, मान के चलो कि इसका तो चार्जेस जैसे मेरा जो सीए है वो हमसे लेते हैं एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपीज़, मेरे अकाउंट का बुकलेट सभी बनता है इसलिए मेरा ज़्यादा चार्जेस लगता है। लेकिन आप लोगों का अगर मान लो कि नॉर्मल आईटीआर भरोगे तो आईटीआर नॉर्मल भरने का चार्ज है मोटा मोटी पाँच हज़ार आईटीआर भरने के होते हैं, प्लस मान लो कि हज़ार पंद्रह सौ रुपीज़ आपसे अलग चार्ज लेंगे अगर आप सेफ सिक्योर और ऐसे जगह से करवाओगे जहाँ से आपके बिल्कुल डाटा लिंक, डाटा चोरी नहीं होगा, किसी के पास शेयर नहीं होगा, ट्रस्टेबल जगह कराओगे तो थोड़ा आपको अमाउंट ज़्यादा लग जाते हैं। तो आप जो भी काम करवाइएगा, अगर आपका रेवेन्यू जनरेट पाँच छः लाख या फिर सात लाख से कम हो तो नॉर्मल आप सी एस से जो है गाइडेंस लेके आप अपना आईटीआर भर सकते हो। लेकिन अगर आपका इनकम दस लाख से ऊपर है, पंद्रह लाख से ऊपर है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा एक बेहतर सीए के पास जाइए, उनसे आप जिक्र कीजिए। और हाँ, वीडियो के अंत में मैं आपको यहाँ पे दो चीज़ क्लियर कर देता हूँ। सीए से कभी आप कोई भी बात मत छुपाना। अगर मान के चलो कि आपका इनकम नेट प्रॉफिट है पचास लाख रुपया, तो आप सीए को ये चीज़ ज़रूर बता दो कि मेरा इनकम पचास लाख रुपया है और आप इसके ऊपर कितना तीस लाख का टैक्स भरना चाहते हो, वो आप उनको कम से कम ज़रूर कह दो। सीए, डॉक्टर, इन सबसे कभी, वकील, इनसे कभी भी दोस्तों झूठ नहीं बोला जाता है। उनके सामने आप तथ्य सही रखो, बाकी वो आपको जहां तक हो पाएगा वो खुद मैनेज कर देंगे। ये मैं ओपनली इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये आप मान के चलो कि अगर आप किसी बेहतर सीए के पास हो, कोई अच्छे सीए के पास हो, तो नॉर्मली अगर आपका टैक्स बन रहा है पचास लाख का, तो वो आपका खर्च में पाँच सात लाख दोस्तों मैनेज करवा देते हैं, तो चालीस बयालीस लाख पे लाख के वो रख देंगे, वही पचास लाख रुपये वाला जो टैक्स होगा, और उनका चार्ज मान लो कि एक लाख डेढ़ लाख होता है, तो फिर भी आप बैठे बैठे आठ नौ लाख रुपये सेव कर लोगे अगर आप लंबा अपना प्रॉफिट जनरेट करते हो तो। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को मैंने इस वीडियो में वो बातें बता दी जो आप लोगों के बीच में रखना बेहद ही ज़रूरी था। आप लोग डर गए थे TDS क्या बन रहा है भाई साहब, TDS हमको रिटर्न मिलेगी नहीं मिलेगी, टैक्स पे करेंगे तभी TDS मिलेंगी। तो जी हाँ दोस्तों, जब आप टैक्स पे करोगे तभी आपको TDS मिलेंगी, टैक्स पे नहीं करोगे तो वो जो आपका TDS बना है वो आपको नहीं मिलेगा। तो गवर्नमेंट का एक बेहतर पॉजिटिव स्टेप भी है कि अब आपको टैक्स पे करने होंगे, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ठीक है।